जय माता दी दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज 28 अक्टूबर को साल 2023 का आखिरी चंद्रग्रहण लगने जा रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आज लगने वाले चंद्रग्रहण के बारे में कि यह चंद्रग्रहण कब से शुरू होगा, कब समाप्त होगा, इसका सूतक काल कब से शुरू होगा, कब समाप्त होगा, यह चंद्रग्रहण कहाँ-कहाँ दिखाई देगा, साथ ही साथ इस चंद्रग्रहण के दौरान क्या सावधानियां बरतनी होंगी, संपूर्ण जानकारी आज लगने वाले चंद्रग्रहण से जुड़ी देंगे। और अगर आप अपने शहर में लगने वाले चंद्रग्रहण का सही समय जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछें, मैं आपके शहर में लगने वाले चंद्रग्रहण और सूतक का सही समय बताऊंगी। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे यह होगा कि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। दोस्तों, आज लगने वाला चंद्र ग्रहण अश्विनी नक्षत्र और मेष राशि में लगने जा रहा है। अश्विनी नक्षत्र और मेष राशि में जन्मे व्यक्तियों के लिए विशेष अशुभ फलदाता और दुर्घटना का भय रहेगा, इसलिए उनको संभल कर रहने की जरूरत है। बात करें यह चंद्र ग्रहण कहाँ-कहाँ दिखाई देगा, तो यह चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा। भारत में दिखाई देगा, इसलिए भारत में सूतक व चंद्र ग्रहण से जुड़े सभी नियम भारतवासियों के लिए मान्य होंगे। भारत के अलावा यह चंद्र ग्रहण नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भूटान, चीन, ईरान, रूस, सऊदी अरब, सूडान, इराक, तुर्की, Malaysia, Philippines, Spain, Britain, Australia, Indonesia, Thailand, France, Norway में दिखाई देगा। बात करें भारत में कहां-कहां दिखाई देगा, तो यह चंद्रग्रहण संपूर्ण भारत में दिखाई देगा। बात करें इस चंद्रग्रहण के सही समय और सूतक की, आज लगने वाला चंद्रग्रहण 28 अक्टूबर को भारतीय समय अनुसार मध्य रात्रि एक बजकर पाँच मिनट से शुरू हो जाएगा, जो कि मध्य रात्रि दो बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। बात करें इसके सूतक काल की, तो चंद्र ग्रहण का सूतक ग्रहण शुरू होने के ठीक 9 घंटे पहले शुरू हो जाता है और ग्रहण खत्म होने के साथ सूतक भी खत्म हो जाता है। तो इस प्रकार देखा जाए तो चंद्र ग्रहण के 9 घंटे पहले सूतक लग जाएगा। सूतक का सही समय 28 अक्टूबर को सूतक काल चार बजकर पाँच मिनट से शुरू हो जाएगा, जो कि चंद्र ग्रहण के साथ ही दो बजकर चौबीस मिनट पे मध्य रात्रि में समाप्त होगा। सूतक काल एक अशुभ समय होता है। सूतक काल के दौरान मंदिरों के कपाट बंद कर दिए जाते हैं। भगवान की पूजा या उनकी प्रतिमाओं को स्पर्श नहीं करना चाहिए। हाँ, आप मानसिक जाप कर सकते हैं।
सूतक काल लगने के बाद घर में भोजन ना पकाएं, बल्कि सूतक काल से पहले भोजन पकाकर रख लें और उसमें तुलसी के पत्ते जरूर डाल दें। ध्यान रहे, तुलसी की पत्तियां सूतक लगने से पहले ही तोड़कर रखनी है। चंद्र ग्रहण की अवधि में भोजन ग्रहण ना करें। हाँ, सूतक काल में आप भोजन ग्रहण कर सकते हैं। गर्भवती महिलाएं सूतक लगते ही घर से बाहर ना निकले। चंद्रग्रहण के दौरान किसी भी सुनसान जगह या श्मशान के पास ना जाएं। इस दौरान नकारात्मक शक्तियां काफ़ी ज़्यादा हावी होती है। चंद्रग्रहण के दौरान सिर्फ भगवान के मंत्रों का जाप करना चाहिए। इसके अलावा चंद्रग्रहण समाप्ति पर शुद्ध जल से स्नान करके गरीबों को दान देना चाहिए। पूरे घर को शुद्ध करना चाहिए। ग्रहण के समय गायों को घास, पक्षियों को अन्न और जरूरतमंदों को वस्त्र दान देने से अनेक गुना पुण्य प्राप्त होता है। गर्भवती महिला सूतक लगते ही और चंद्रग्रहण समाप्त होने तक कोई भी नुकीली और धारदार चीज़ों के प्रयोग से बचे। जब ग्रहण लगा हो तो अपने पास एक पानी वाला नारियल अवश्य रखना चाहिए गर्भवती महिला को। तो ये मैंने आज 28 अक्टूबर को लगने वाले चंद्र ग्रहण से जुड़ी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से दिया। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.